Hello, welcome to my channel. तो मैं फिर से आप सबके लिए एक तवा नान की रेसिपी लेके आ चुकी हूँ। तो आज हम बनाने वाले इजी होममेड तवा नान, जो खाने में सबका फेवरेट होता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं हम इसे। तो इसके लिए आप सबसे पहले आपको एक बॉल ले लेना है। उसके बाद उसमें आपको दो बड़े कप इसमें मैदा डालना है। आप चाहो तो इसमें आप आटा भी डाल सकते हो, पर यहाँ पे मैं प्योर मैदा का बना रही हूँ। उसके बाद इसमें आपको एक छोटे कप से रिफाइंड ऑयल डालना है। उसके बाद एक छोटे चम्मच से बेकिंग पाउडर और एक छोटे चम्मच से चीनी डालना है। उसके बाद हम वही एक छोटे चम्मच से हम इसमें एक छोटे चम्मच नमक डालेंगे और उसके बाद एक छोटे कप से हम इसमें दही डालेंगे। इसे डालने के बाद पहले हम इसे हाथ से बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे बहुत अच्छी तरह से हमें हाथ से मिला लेना है कि इसमें सारा तेल, दही और नमक, चीनी वो बहुत अच्छी तरह से मिल जाए। उसके बाद इसमें हम थोड़ा पानी डालेंगे और पानी डाल के एक अच्छा सा इसका डो बना लेंगे। डो बनाने के बाद हम इसे ऊपर से अच्छी तरह से रिफाइंड तेल लगा लेंगे। उसके बाद हम इसे करीब ज़्यादा नहीं, बस एक घंटा रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद जब एक घंटा हो जाएगा तो फिर से हम उसमें हल्का सा तेल लेके और फिर से उसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। उसके बाद हम इसकी लोइयाँ काट लेंगे। उसके बाद हम इसे अच्छी तरह से बेल देंगे। इसमें हम थोड़ा सा मैदा लेंगे या फिर आप आटा भी ले सकते हो और उसे अच्छी तरह से लंबे शेप में बेल लेंगे। आप चाहो तो गोल भी बेल सकते हो। बेलते टाइम आप ध्यान रखना कि आप इसे हल्के हाथों से ही बेलें, उससे वो ज़्यादा अच्छा होता है। उसके बाद आप इसे पलट के अच्छी तरह से बेल लो। उसके बाद इसके ऊपर हम पानी लगाएंगे, मतलब एक साइड हम इसके पानी लगा लेंगे और यहाँ पे तवे को गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। जब तवा बहुत अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा तो उस पर हम रोट नान डाल देंगे। वो जिस साइड हम पानी डालें उसी साइड से हम नान इसमें डाल देंगे। और आप देख सकते हो हमारा नान थोड़ा थोड़ा फूल चुका है, हल्का हल्का फूल चुका है। तो हमारा एक साइड से नान बिल्कुल रेडी है। तो अब हम इसे तवा को पलट कर दूसरी साइड से हम आग में इसे सेक लेंगे अच्छी तरह से। अब ध्यान रखना कि तवा को अब धीरे धीरे घुमाते रहना, नहीं तो फिर ये जल जाएगा एक साइड से। तो अच्छी तरह से आप ऐसे घुमा लो। उसके बाद हमारा दोनों साइड से बहुत अच्छी तरह से नान सिक चुका है। फिर हम इसके ऊपर से बहुत अच्छी तरह से बटर लगा देंगे, ढेर सारा बटर लगाएंगे। और आप देखो नान बहुत अच्छी तरह से कवर चुका है, बिल्कुल भी चिपका नहीं है। आराम से हमारा नान दोनों साइड से सिक चुका है। और आप देख लो एकदम नान हमारा सॉफ्ट सॉफ्ट सा नान बन के रेडी है। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करना। और सेम करके मैंने वैसे ही सारे नान बना लिए थे और आप भी एक बार ज़रूर बनाना और ज़रूर बताना कि कैसा लगा आपको ये नान की रेसिपी। और अच्छा लगा तो please like, share and subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलना। फिर मैं आपसे मिलती हूँ नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.